अंटार्टिक हेच्च वेसी चैनल में आप सभी का स्वागत है मेरा नाम है जाविद हामद आज मैं आपसे डक्टेवल पैकेज एर कुल्ड के और एक मॉडल के टॉपिक के बारे में बताने जा रहा हूँ ये मॉडल नंबर आके DPA1052-R1-R2 है इसका नॉमिनल कुलिंग के पासे टी आके 8.75 TR है ब्रिटी सिस्टम में 1,5,000 BTU पर हावर जितनी करमी को ये मशिन अबजॉब करता है एक गंटे में मेट्रिक सिस्टम में बात करें तो 26,460 किलो कैलरीस पर हावर जितनी करमी को अबजॉब करता है इसमें रेफ्रिजरेंट R1 सीरिस रहा तो R22 रेफ्रिजरेंट इस्तमाल होगा इधर R1 सीरिस रहा तो ये मॉडल नंबर के लाश्ट में R1 सीरिस रहा तो R22 रेफ्रिजरेंट इस्तमाल होगा अगर R1 की जगा में R2 रेफ्रिजरेंट R2 सीरिस रहा तो R407C रेफ्रिजरेंट इस्तमाल होगा इसका एक्स्टरनल फिनिश आके प्यूर पॉलिस्टर पॉडर कोटेड जी अ स्टील होसिंग होगा इंडोर इनिट का डेमेंशन साके 1160 x 660 x 1700 mm जितना होगा इस मॉडल नंबर के मशीन में इसका ब्लोयर का टैप आके सेंट्रिफुगल फॉर्वर्ड कर्व डबल इनलेट डबल विर्थ होगा और इस ब्लोयर का एरफ्लो कॉंटिटी आके 5950 मीटर क्यूब पर हवर होगा CFM में बात करें तो 3500 CFM होगा पवर सप्ले आके 450 वोल्ड त्री फेस 50 हर्ड जितना होगा कंप्रेसर टैप आके हार्मेटिक सील्ड स्क्रॉल टैप कंप्रेसर होगा नंबर अफ कंप्रेसर यूनिट्स में दो कंप्रेसर लगेंगे और इसका क्यपासिटी कंप्रेसर आके 0%, 50%, 100% जितना होगा इस मशीन में एर फिल्टर आके HDPE मेश टैप होगा कंप्रेसर आके माइक्रो प्रेसर बेसड विट LCD डिस्प्ले होगा चलिए बात करते हैं आउट्डोर यूनिट के बारे में आउट्डोर यूनिट का नॉमिनल डेमेंशन्स आके 1020 x 420 x 950 mm जितना होगा इसका विड्थ, डेप्थ और हैट आके पावर सप्ले आके 230 वोल्ट, सिंगल फेस 50 हर्ट्स में काम करेगा इस आउट्डोर यूनिट में कंडेंसर का टैप आके एर कूल्ड फिंट्यूप टैप होगा और कंडेंसर का टैप आके प्रोपेलर टैप फैन होगा इंडोर यूनिट के अगर मेरे वीडियो देखने से आप लोगों को कुछ सीखने को मिल रहा है तो मेरे वीडियो को लाइक कीजिये और ऐसे मॉडल के बारे में जानकारी के लिए मेरे चानल को सब्सक्राइब कीजिए धन्यवाद